कॉमेडी जिंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कॉमेडी करने और देखने से कहीं ना कहीं हमारे मनन को शांति मिलती है और हमें बहुत खुशी होती है और खुशी हमारे जीवन के लिए ज़रूरी है। आपकी पसंदीदा कॉमेडी फिल्म कौन सी है जिसे कई बार देखने के बाद भी आप बोर नहीं हुए हैं? नमस्ते दोस्तों, इस चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे Comedian बनने के फायदे के बारे में। Comedian hone ke phaayade। हास्य कलाकार लोगों को हंसा सकते हैं। आप लोगों को उनके जीवन के कठिन दौर से उबरने में मदद कर सकते हैं। एक हास्य अभिनेता होने के नाते आपको प्रसिद्ध होने में मदद मिल सकती है। कुछ हास्य कलाकार अच्छा पैसा कमाते हैं। आप एक हास्य अभिनेता के रूप में घर के अंदर काम कर सकते हैं। प्रवेश में बाधाएं लगभग शून्य है। एक हास्य अभिनेता के रूप में आपको कॉलेज की डिग्री की आवश्यकता नहीं है। हास्य कलाकारों को विशिष्ट आयोजनों तक पहुंच मिलती है। आप अपने लिए काम कर सकते हैं। एक हास्य अभिनेता बनना रोमांचक हो सकता है। आपको शारीरिक रूप से कठिन काम करने की जरूरत नहीं है। यदि आप मजाकिया स्वभाव के पैदा हुए हैं तो अच्छा काम है। एक हास्य अभिनेता होने के नाते आप अपने आराम क्षेत्र से बाहर निकलते हैं। आप दबाव से निपटना सीखते हैं। सोशल मीडिया आपको अपना ब्रांड बनाने में मदद कर सकता है। आप सीखते हैं कि जीवन को बहुत गंभीरता से कैसे नहीं लेना चाहिए। हास्य कलाकार लोगों को हंसा सकते हैं। Comedian होने का एक फायदा यह है कि आप लोगों को हंसा सकते हैं और यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि उनके पास अच्छा समय हो। बहुत से लोगों का जीवन बहुत उबाऊ होता है और वे वास्तव में इससे खुश नहीं होते हैं। फिर भी वे लंबे समय में बेहतर महसूस करने के लिए कोई बदलाव नहीं करना चाहते हैं। एक हास्य अभिनेता के रूप में अपनी नौकरी के माध्यम से आप लोगों के जीवन को बेहतर बना सकते हैं, क्योंकि आप एक निश्चित अवधि के लिए उन्हें उनके मुद्दों से विचलित कर सकते हैं। इसलिए यदि आप दूसरों के जीवन में सकारात्मक योगदान देना चाहते हैं तो Comedian बनना आपके लिए एक बेहतरीन नौकरी विकल्प हो सकता है। Comedian होने का एक और फायदा यह है कि आप मशहूर हो सकते हैं। निःसंदेह हर हास्य अभिनेता इसमें सफल नहीं हो पाएगा और उनमें से अधिकांश कभी भी टीवी शो में नजर नहीं आएंगे। हालांकि यदि आप काफी मजाकिया व्यक्ति हैं और इसके लिए कड़ी मेहनत करने को भी तैयार हैं, तो आपके पास अन्य नौकरियों की तुलना में प्रसिद्ध होने की अधिक संभावना हो सकती है।
एक हास्य कलाकार के तौर पर बाहर काम करने की ज़रूरत कम ही पड़ेगी। अधिकांश समय आप बस घर के अंदर बड़े हॉल या स्टेडियम में काम करेंगे। इसका मतलब यह भी है कि आप बारिश, बर्फ और अत्यधिक गर्मी से भी सुरक्षित रहेंगे। हालाँकि आप इसे हल्के में ले सकते हैं, फिर भी वहाँ कई नौकरियाँ हैं जिनके लिए आपको बाहर काम करना पड़ता है। एक हास्य अभिनेता के रूप में आपको कॉलेज की डिग्री की आवश्यकता नहीं है। जैसा कि पहले आपको पहले बताया गया है, आपको किसी फैंसी शिक्षा की आवश्यकता नहीं है और निश्चित रूप से आपको कॉलेज की डिग्री की भी आवश्यकता नहीं है। हालाँकि यह स्पष्ट हो सकता है, फिर भी इसका मतलब यह है कि आप शिक्षा पर बहुत सारा पैसा बचा सकते हैं, जो आपके दोस्तों को डिग्री प्राप्त करने और एक शानदार करियर बनाने के लिए खर्च करना होगा। आप छात्र ऋण ऋण से भी बच सकते हैं, जो अक्सर कॉलेज की शिक्षा के साथ आता है और जो बाद में आपके जीवन में गंभीर वित्तीय समस्याओं का कारण बन सकता है। वास्तव में, जबकि आपके दोस्तों को कई वर्षों तक अध्ययन करना होगा, आप शुरुआत से ही पैसा कमा सकते हैं और ट्यूशन और कॉलेज जाने से संबंधित अन्य खर्चों के लिए बड़ी रकम देने से भी बच सकते हैं। हास्य कलाकारों को विशिष्ट आयोजनों तक पहुँच मिलती है। एक हास्य अभिनेता के रूप में आपको कई विशिष्ट कार्यक्रमों तक पहुँच प्राप्त करने का विशेषाधिकार भी मिलेगा। विशेष रूप से यदि आपको कुछ स्तर की प्रसिद्धि मिली है और लोग आपको पहचानते हैं, तो आपको उन आयोजनों तक पहुँच मिलेगी जिनमें अधिकांश सामान्य लोगों को जाने का मौका कभी नहीं मिलेगा। यह न केवल आपके लिए बहुत मज़ेदार होगा, बल्कि आपके परिवार और दोस्त भी आपसे ईर्ष्या करेंगे और चाहेंगे कि काश वे भी आप होते। आप अपने लिए काम कर सकते हैं। आपको एक हास्य अभिनेता के रूप में भी काम करने का अवसर मिलेगा। जबकि बहुत से लोग कॉरपोरेट नौकरियों में फंस जाएँगे जहाँ उन्हें ऐसे कई कार्य करने होंगे जो उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं है, आपको किसी के भी साथ काम करने की स्वतंत्रता होगी। एक हास्य अभिनेता बनना रोमांचक हो सकता है। चूँकि आप कभी नहीं जान पाएँगे कि आपके दर्शक आपके चुटकुलों पर कैसी प्रतिक्रिया देंगे, एक हास्य अभिनेता के रूप में काम करना भी काफी रोमांचक हो सकता है। बेशक, इसका तात्पर्य एक निश्चित स्तर के दबाव से भी है, क्योंकि एक हास्य अभिनेता के रूप में आपका काम लोगों को खुश करना है और वे आपके चुटकुलों पर हंस रहे हैं।
हालांकि यदि आप इस दबाव को उचित तरीके से संभाल सकते हैं, आपको शारीरिक रूप से कठिन काम करने की जरूरत नहीं है। विश्व की हमारी वर्तमान स्थिति में अभी भी बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्हें शारीरिक रूप से थका देने वाली नौकरियां करनी पड़ती है। बेशक कुछ शताब्दियों पहले की तुलना में मशीनों ने श्रमिकों के जीवन को बहुत आसान बना दिया है। हालांकि सुनारों, निर्माण श्रमिकों या अन्य लोगों को अभी भी बहुत सारे शारीरिक श्रम से निपटना होगा और संभावना है कि वे लोग गंभीर दीर्घकालिक स्वास्थ्य समस्याओं से पीड़ित होंगे। एक हास्य अभिनेता होने के नाते आप अपने आराम क्षेत्र से बाहर निकलते हैं। यदि आप एक हास्य अभिनेता के रूप में सफल होना चाहते हैं तो आपको भी देरसबेर अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना होगा। दरअसल बहुत से लोग शुरू से ही दर्शकों के सामने बोलने में सहज महसूस नहीं करते हैं। आप दबाव से निपटना सीखते हैं। एक Comedian के रूप में काम करके आप यह भी सीखेंगे कि दबाव से कैसे निपटना है। हालांकि आपके कुछ प्रदर्शन उत्कृष्ट होंगे, उनमें से कुछ पूरी तरह से असफल होंगे और आपको कभी पता नहीं चलेगा कि आपके सामने अच्छा या बुरा दिन है। हालांकि यह पहली बार में बहुत असुविधाजनक लग सकता है, फिर भी आप लंबे समय में अनिश्चितता के इन उच्च स्तर से निपटना सीखेंगे। सोशल मीडिया आपको अपना ब्रांड बनाने में मदद कर सकता है। हालांकि कुछ दशक पहले प्रसिद्ध होना काफी कठिन था, लेकिन अब सोशल मीडिया तक पहुंच होने के बाद से यह बहुत आसान हो गया है। उदाहरण के लिए आप बस कुछ यूट्यूब वीडियो अपलोड कर सकते हैं और थोड़े से भाग्य के साथ आपका एक वीडियो वायरल हो जाएगा। बदले में निर्माता आपसे संपर्क कर सकते हैं और आपसे उनके लिए काम करने के लिए कह सकते हैं। आप इंटरनेट पर जितनी अधिक अच्छी सामग्री डालेंगे, आपके प्रसिद्ध होने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। आप अपने वीडियो को अपने स्मार्टफोन से भी फिल्मा सकते हैं और इस सामग्री के निर्माण की लागत लगभग शून्य होगी। आप सीखते हैं कि जीवन को बहुत गंभीरता से कैसे नहीं लेना चाहिए। एक हास्य अभिनेता के रूप में आप अपने बारे में हंसना भी सीखेंगे। तो ये थी कुछ की जानकारी। हमें उम्मीद है कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर यह जानकारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो समझ ही गए होंगे। धन्यवाद।